आज हम बात करेंगे टाटा हैरियर फेसलिफ्ट के डिजाइन, फीचर्स और इंजन स्पेसिफिकिकिशन्स के बारे में टाटा मोटर्स जल्दी अपडेटिड SUV टाटा हैरियर को लॉंच करने जा रही है टाटा हैरियर फेसलिफ्ट के स्टाटिंग प्राइज 14.69 लाक रुपे रखा गया है टाटा हैरियर फेसलिफ्ट का डिजाइन की बात करें तो नई हैरियर अपडेटेड फ्रन्ट फेसिया के साथ आईगी इसमें एक नया ग्रिल एक बोल्ट ब्लैक बेंड से अलग किया गया है नए डिजाइन का बंपर एक ट्रेपोजाइडल सेप का हैडलेम कलेस्टर दिया जाएगा ग्रिल के उपरी इससे में एक फुल वाइड एलिडी लाइट बार दी गई है और निचले इससे को मजबूत प्लास्टिक लेडिंग के साथ हाइलाइट किया गया है साथ ही इसमें नए डिजाइन के फाइफ स्पॉक अलोई विल्स दिये गए है और हैरियर का साइड प्रोफाइल काफी हद तक परजेंट मॉडल से मिलता जुलता है इस SUV में 19 इंच तक के अलोई विज दिये गए है जिनमें एक रिफ्लेक्टर के साथ एक अपडेटेड बंपर, स्मूथ और क्रॉस, LED इंटर्नल और साइनिंग ब्लैक्स, फिनिस के साथ एक रियर इसकी प्लेट में सामिल है नई टाटा हेलियर का पूरा डिजाइन और स्टाइल, इस मिड साइज अपडेट के साथ काफी बदल दिया गया है इसके इंटिरियर में काफी चेंजस देखने को मिलते हैं इस SUV में 10.25 इंच और 12.3 इंच के टच स्क्रीन ओक्खे ऑप्सन दिये गए हैं टाटा हेलियर फेसलिफ्ट के फीचर्स की बात करें तो टाटा हेलियर फेसलिफ्ट में भी टाटा लोगो और नए टच बेज yapt, कंट्रोल पैनल के साथ, एक नए और इस्पो के स्टेरिंग विल दिया गया है इसमें navigation के साथ 10.25 इंच का instrument cluster दिया जाएगा Central console में अब digital display के साथ drive mode selector के लिए नया rotary dial भी दिया गया है इसके gear lever को छोटा की कर दिया गया है और high time में electronic parking brake दी गया है और नीचे के हिस्से में hand brake lever दिया गया है Tata Harrier के facelift के इंजन की बात करें तो Tata Harrier facelift में 2.0 लीटर टर्बो डीजल इंजन और जो 170 PS की power और 350 एनम का torque जनरेट करता है ये इंजन 6-speed manual और 6-speed automatic transmission के साथ आएगी